अस्टेलिय चे बैठे जवाई में आपने सोदे दी जान लैंड नू लेके सुपारी जिती ही कतल दी सुपारी लेके हमला करन वाले ग्रोफदार नवा शैर पुलिस में पंडा फोड का दिता है इस ग्रोफदे एक औरोपी नू पहना ही पुलिस में ब्रामत कर लिया इननू अदाल से पीश किता गया है इसने एक बहुत वड़ी कामे भी मिली है जदो एक कतल दी सुपारी लेके बुजुर्दे हमला करन वाले ग्रोफदा असी परदाफास किता है और तीन दोसी फटन दे विच राहों के सचो रजीव कुमार और डियस्पी नवासर रंजी सिंग ने इदे विच बहुत सलागई योगे कार्य किता है यह जो पूरा मैटर हैगा वो यह है कि मेहर सिंग नाम का एक बंदा रहों दा रहन वाला हैगा उसकी डॉटर मंजीत को और आस्टिलय दे विच रहन दी हैगी उत्थे उसके हस्वेंड जो सिव सीतल और केड़ी है उदे नाड फैमली डिश्कूट हैगा आस्टिल अदालत एक रमंदीप सिंग लुधियाना दा रहने वाला हैगा उसनों हायर कीता अपने फादनिलो दा कतल करन वास्ते उदे रिगार्डिंग उसने रमंदीप के खाते दे विच दो लाग तीसा जार रुपए बैंकर हैं ट्रांसपर कीते हैगे और टोटल इनाधी गल दस लाग द से घर्दे उपर सबसे पहले इन लोगों ने 31 दिसंबर 2022 नों उसनों मारण दी नियत नाल इत्थे आये सी लेकिन उस दिन वह अपने मकसद दे विच कामयाब नहीं हो सके वह उस दिन उस पे शिरप उसका मॉबाइल चोरी करके लेगे सी उसकी असी फायर नंबर 125 राहों थ पहने देविच से एककतिती संबन्नों दर्द रिश्टर कीती हैगी उदे बाद में सेकेंड अटेम्ट 6 जनवरी 2023 कीता उस दिन सलमान मौके तो फड़ा गया लेकिन जो दो उसके साथी विसाल और सौरभ मौकेते भजण देविच कामयाब हो गई सी उदे बाद में फिर थ पातर नाल काफी उसनों इंजड कीता उदे बियाब पर असी एफाई आर रिजिस्टर कीती हैगी अंडर आईपीसी एक्ट है और आम सेक्ट है और इसमें 307 धारा काभी असी वादा कीता बाद दे विच्छे उसकी हलत काफी सीरियस सी तो साब ने प्रॉंप्टली एक्षन करते हुए इदे विच्छे टोटल असी चार दोसी हुन तक फड़ लिए हैगे पहला हैगा रमन दीप सिंग हैगा और दूसरा हैगा सौरब कुमार अ साउथ एशन कनेडियन चैनल